हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sbg Channel में। तो दोस्तों, छत्तीसगढ़ बोर्ड के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी सामने निकल कर आ रही है दोस्तों। जो भी छत्तीसगढ़ बोर्ड से हैं उनके टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के जो कि टाइम टेबल जारी कर दिए गए हैं दोस्तों। टेंथ और 10वीं और 12वीं क्लास के टाइम टेबल जारी कर दिए गए हैं। जैसा कि आपने थंबनेल्स में भी देख लिया होगा, 4 मई से परीक्षा होंगी और इसका जो टाइम टेबल जारी किया गया है ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि छत्तीसगढ़ की वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर की जो वेबसाइट है ऑफिशियल, उस वेबसाइट पर जारी किया गया है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना। इसका लिंक आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों। दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर दें। वीडियो कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों सबसे पहले तो आ जाना होगा आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जैसा कि मैंने आपको बता दिया है। और आपको क्या करना है, जब इस वेबसाइट पर आते हो तो सबसे पहले आपको एक लिंक दिखाई देता है, हाई स्कूल हायर सेकेंडरी व्यावसायिक मुख्य परीक्षा 2020 संशोधित समय सारणी। जो आपके परीक्षा रह गई थी 19 मार्च के बाद में, जो आपकी परीक्षा होनी थी जो कि लॉकडाउन की वजह से रह गई हैं, वो परीक्षाएँ अब जारी की जाएँगी 4 मई से आपकी जो कि जारी की जाएँगी। ये पीडीएफ फॉर्मेट है, जैसा कि आप न्यू देख रहे हैं, न्यू है अभी आज ही की डेट यानी कि 8 तारीख को जो कि जारी किया गया है और जो पीडीएफ के फॉर्मेट में आया है, इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है, टाइम टेबल डाउनलोड हो चुका है छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर, और आज की डेट यानी कि दिनांक 8 अप्रैल 2020 को जो कि जारी किया गया है। इसमें क्या लिखा है वो हम देखते हैं दोस्तों एक एक करके। इसमें क्लियरली लिखा गया है विज्ञप्ति में, छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल की मुख्य परीक्षा वर्ष 2020 की दिनांक 21/3/2020 से दिनांक 31/3/2020 तक होने वाली समस्त परीक्षाएँ नोवल कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन की रोकथाम हेतु स्थगित की गई थी। जैसा कि आपको पता है कि जो सारी परीक्षाएँ स्थगित कर दी गई थी और इसका जो संशोधित समय सारणी आज दिनांक 8 अप्रैल 2020 को जारी हो रहा है। इस इस विज्ञप्ति के साथ 3 पृष्ठों में संलग्न है। जैसा कि आप थोड़ा सा नीचे आओगे और नीचे आने पर आपको आपका जो कि टाइम टेबल आपको दिखाई देने वाला है दोस्तों। तो ये आपका टाइम टेबल है दोस्तों, जो देख लीजिएगा आपका टाइम टेबल। मैं आपको इस टाइम टेबल को समझा देता हूँ, जिससे क्या है आपको देखने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहला जो टाइम टेबल दिया गया है वो हमारा दिया गया है ट्वेल्थ क्लास का। दोस्तों ट्वेल्थ क्लास का टाइम टेबल दिया गया है हमको सबसे पहले, और इस टाइम टेबल में हमको क्या लिखा है, ten plus two higher secondary school certificate मुख्य परीक्षा वर्ष 2020, टेन प्लस टू संशोधित समय सारणी। जो हमारा टाइम टेबल दोस्तों वो संशोधित समय सारणी का है, यानी कि संशोधन होकर आया है। इसमें क्या लिखा है वो सबसे पहले हम देख लेते हैं दोस्तों। सबसे पहला जो फैक्ट है वो हम देखेंगे थर्ड नंबर पर। मंडल आवश्यक होने पर परीक्षा तिथि एवं समय में कभी भी बिना पूर्व सूचना के परिवर्तन कर सकता है। जब मंडल को ऐसा लगता है कि अब जो कोविड नाइन्टीन का या किसी भी प्रकार की जो कि जो कि ज़्यादा प्रकोप हो रहा है और इस कारण जो कि हमें चेंज करना है तो वो चेंज भी कर सकता है जो डेटेड जारी की गई हैं उन डेटेड को। ओके दोस्तों, तो और इसमें क्या लिखा गया है क्लियर वो हम देखते हैं। इसका जो समय रहने वाला है नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक आपको टाइम मिलेगा एग्जाम का। नौ से साढ़े बारह बजे तक आपको साढ़े तीन घंटे आपको एग्जाम के लिए मिलेंगे और सब साढ़े तीन घंटे में आपको क्या रहेगा, परीक्षार्थी स्थान ग्रहण। नौ बजे आपको अपने जो कि सेंटर पर जाना है और नौ पाँच पर आपकी जो कि कॉपी आपको मिल जाएंगी। अध्ययन हेतु प्रश्न पत्र और प्रश्न पत्र यानी कि जो एग्जाम है वो आपको नौ बज के पच्चीस मिनट पर मिलेगा और जो उत्तर लेखन का कार्य है वो साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक, यानी कि जो आपका एग्जाम का टोटल टाइम रहेगा वो रहेगा तीन घंटे का आपका एग्जाम का टोटल टाइम रहने वाला है नौ से साढ़े बारह बजे तक। ओके दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं हमारा जो एग्जाम कब होगा। दिन दिया गया है सोमवार मंगलवार। संशोधित दिनांक चार मई 2020 और पाँच मई 2020, छः मई 2020। लाइन से एग्जाम है, चार मई को है, पाँच मई को है, छः मई को है। चार मई को पहला जो एग्ज़ाम होगा वो भूगोल का एग्ज़ाम होगा, भूगोल नवीन पाठ्यक्रम जो पहले हमारा 21 मार्च को होने वाला था वो एग्ज़ाम, अब वो हमारा चार मई को एग्ज़ाम जो कि आयोजित किया जाएगा। इसके बाद में पाँच मई को, पाँच मई को जो एग्ज़ाम किया जाएगा वो वाणिज्यिक गणित का और जो आपने सब्जेक्ट सेलेक्ट किए होंगे उन सब्जेक्ट का जो कि एग्ज़ाम आपको कराया जाएगा पाँच मई को। दोस्तों आप देख लीजिएगा पाँच मई को कौन सा एग्ज़ाम कराया जाएगा। पाँच मई को सारे एग्ज़ाम इकट्ठे करा दिए जाएंगे। वैसे जो कि वाणिज्यिक गणित का जो चौबीस मार्च को एग्ज़ाम होना था, ये वाली जो सब्जेक्ट हैं इतने सब्जेक्ट के जो एग्ज़ाम होने थे सत्ताईस मार्च को होना था और जो सब्जेक्ट हैं इन सब्जेक्ट के होने थे तीस मार्च को होना था इसका एग्ज़ाम। और कंप्यूटर एप्लीकेशन कला एवं वाणिज्य का जो होना था वो होना था इकतीस मार्च को और इसका जो अब कब जारी किया जाएगा, अब होगा पाँच मई को, इकट्ठा एक ही बार में आपका जो कि कर दिया जाएगा। इसके बाद में इसके बाद में दोस्तों छः मई 2020 को एग्ज़ाम कराया जाएगा और एक आठ मई को, जो छः मई वाला जो पहले था वो 28 मार्च को एग्ज़ाम था और आठ मई को जो एग्ज़ाम होना था वो पहले 26 मार्च को एग्ज़ाम होना था। तो आप अपना देख लीजिएगा टाइम टेबल आप अपने सब्जेक्ट के हिसाब से। ओके, लाइन से आपके एग्ज़ाम चलने, कोई भी जो कि आपको छुट्टी नहीं मिलेंगी। दोस्तों इसमें थोड़ा सा नीचे आएंगे, थोड़ा सा जो नीचे आएंगे तो ट्वेल्थ क्लास के वोकलरी वालों का यानी कि व्यावसायिक वालों का है हायर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट व्यावसायिक पाठ्यक्रम संशोधित मुख्य परीक्षा सेम वही कंडीशन रहने वाली है। हम डायरेक्ट आएंगे आपके जो कि एग्ज़ाम के ऊपर कि आपका जो एग्ज़ाम कौन कौन से कराए जाएंगे। पाँच मई को एग्ज़ाम और एक आठ मई को दो डेट रखी गई हैं। वो जो पहले एग्ज़ाम होना था तीस मार्च को होना था, एक सत्ताईस मार्च को होना था, एक छब्बीस मार्च को होना था। अब वो एग्ज़ाम होगा वो पाँच मई को होगा और एक आठ मई को आपका एग्ज़ाम होगा। आप अपना सब्जेक्ट देख लीजिएगा। ओके दोस्तों दोस्तों यार वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को जरूर Subscribe कर लेना। Instagram पर अभी फॉलो नहीं किया तो फॉलो जरूर कर लेना Instagram पर। अब बात करते हैं दोस्तों टेंथ क्लास की। दोस्तों टेंथ क्लास का जो टाइम टेबल भी जारी कर दिया गया है। हाई स्कूल सर्टिफिकेट मुख्य परीक्षा वर्ष 2020 टेन प्लस टू परीक्षा योजना के अंतर्गत संशोधित समय सारणी। सेम कंडीशन इसी में भी वही सेम कंडीशन है जो मैं पहले आपको बता चुका हूँ। सेम कंडीशन सेम कंडीशन है, देख लीजिए नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक है। इनको हम नहीं देखेंगे, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करेंगे हम। डायरेक्टली आते हैं हम अपने एग्जाम के ऊपर कि हमारा किस सब्जेक्ट का एग्जाम कब हमारा होने वाला है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों इसमें क्लियरली लिखा है फर्स्ट सोमवार को होगा, सेकंड मंगलवार को होगा। हमारा पहला एग्जाम सोमवार को कराया जाएगा, दूसरा मंगलवार को कराया जाएगा और चार मई को हमारा एग्जाम होगा और दूसरा जो होगा पाँच मई को एग्जाम होगा। जो चार मई को जो एग्जाम होना था वो छब्बीस मार्च को था पहले एग्जाम, और जो पाँच मई को एग्जाम हो रहा है वो हमारा तेईस मार्च को एग्जाम था पहले। तो चार मई को कौन सा एग्जाम कराया जाएगा दोस्तों? चार मई को कराया जाएगा केवल दृष्टिहीन छात्रों के लिए संगीत, केवल मूक तथा बधिर छात्रों के लिए ड्राइंग एंड पेंटिंग। यानी कि जो हैंडीकैप्ड स्टूडेंट होते हैं उनके लिए जो टेंथ क्लास का एग्जाम कराया जाएगा हैंडीकैप्ड स्टूडेंट के लिए ओनली, जो हैंडीकैप्ड स्टूडेंट्स हैं ओनली उनके लिए, ठीक है। नेक्स्ट में हम देख लेते हैं, नेक्स्ट में किसके लिए है पाँच मई का। पाँच मई में व्यवसायिक पाठ्यक्रम यानी कि organised relating information technology, automobile service technician, health care, agriculture, media and internet entertainment, telecommunication, banking, financial service and insurance, beauty and wellness, electronics and hardware. तो इन सब्जेक्ट की जो एग्जाम कराए जाएंगे वो कराए जाएंगे पाँच मई को। जो पहले एग्जाम होने थे वो होने थे तेईस मार्च को, अब जो एग्जाम होंगे दोस्तों वो होंगे पाँच मई को। पाँच मई को आपका एग्जाम करा कराए जाएंगे। तो दो आपके जो एग्जाम होने हैं, एक हैंडीकैप्ड स्टूडेंट के लिए यानी चार मई को जो होगा हैंडीकैप्ड स्टूडेंट के लिए, पाँच मई को जो एग्जाम होगा वो आप अपना एग्जाम देख लीजिएगा कि आपका सब्जेक्ट का एग्जाम है या नहीं है इस तारीख को। ओके दोस्तों, और दोस्तों एक सबसे पहले एक कंडीशन मैं आपको बता देता हूँ, ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। एक कंडीशन और मैं आपको बता देता हूँ, अगर जो दोस्तों थर्ड नंबर में आप देखना है कि मंडल आवश्यक होने पर परीक्षा तिथि एवं समय में कभी भी जो कि बिना सूचना के, बिना सूचना दिए भी परिवर्तन कर सकता है। उसको ऐसा कोई भी ऐसा कंडीशन लगता है तो बिना सूचना दिए वो जो कि परिवर्तन कर सकता है। इसके बाद में।
यहाँ पर लिखा गया है फाइव नंबर के पैरा में, परीक्षा अवधि में शासन द्वारा यदि कोई अवकाश अथवा स्थानीय अवकाश घोषित किया जाता है तो भी परीक्षाएँ यथावत संपन्न होंगी। अगर इन डेटेड के अंदर जो आपकी एग्जाम डेटेड होंगी उस डेटेड के अंदर अगर कोई भी शासन द्वारा अगर अवकाश घोषित किया जाता है तो भी आपकी परीक्षा आयोजित किए जाएंगी, कोई भी आपकी छुट्टियां नहीं मिलने वाली हैं। और एक से एक पैरा और देखना है आपको सेकंड नंबर का, उस जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। स्वाध्यायी परीक्षार्थियों के लिए प्रायोगिक यानी कि प्रैक्टिकल जो परीक्षाएं होती है परीक्षा केंद्र पर ही संचालित की जाएंगी। जो आपके प्रैक्टिकल एग्जाम होते हैं वो स्कूल में ना होकर के आपके परीक्षा केंद्र पर ही संचालित किए जाएंगे। आवश्यकता पड़ने पर प्रायोगिक यानी कि प्रैक्टिकल परीक्षा अवकाश के दिनों में भी ली जा सकती हैं। अब आवश्यकता पड़ने के बाद अगर ऐसा लगता है कि हमको जो प्रैक्टिकल परीक्षाएँ जो कि छुट्टी हैं, छुट्टी के दिनों में भी जो कि मंडल आयोजित करा सकता है। इनकी तिथि और समय ज्ञात करने के लिए केंद्राध्यक्ष केंद्राध्यक्ष से सतत संपर्क करें। अभी प्रैक्टिकल की जो एग्जाम की डेट है अभी जारी नहीं की गई है। प्रैक्टिकल के जो एग्जाम की डेट जब आपके एग्जाम होंगे तभी जारी की जाएंगी। जो आपके केंद्र के जो अध्यक्ष होते हैं, सेंटर के जो अध्यक्ष होते हैं, उनसे आपको बातचीत करनी होगी। ज़्यादा जानकारी के लिए दोस्तों आपको Sbg Channel को Subscribe कर लेना होगा। अगर आपने Sbg Channel को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लेना है। Instagram पर मुझे फॉलो कर लेना, कोई भी डाउट होते हैं तो आप मुझे वहाँ पर बता सकते हैं, मैं आपको डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। whatsapp group पर भी जो कि आप ज्वाइन कर सकते हैं, whatsapp group का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और दोस्तों के साथ में शेयर करने के साथ आप इस वीडियो को लाइक भी ज़्यादा करना है। कोई प्रॉब्लम आती है तो कॉमेंट जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।